आजकल हर इंसान कहीं ना कहीं पढ़ाई से, मकान से, गाड़ी या बाकी चीज़ों के लिए कर्ज लेता रहता है, लेकिन इसे चुकता करने में बहुत सी परेशानियां सामने आती है। अब ऐसे में किस मंत्र का जाप करना चाहिए, कौन सा उपाय करना चाहिए, चलिए पंडित जी से जानते हैं। पंडित जी, देखा जाए तो आज हर कोई किसी ना किसी कर्ज के तले दबा हुआ है, कैसे छुटकारा पा सकते हैं?
कर्ज कुछ लोगों के लिए स्टेटस सिंबल है। बड़े रोब से लोग कहते हैं मैं एक फ़ोन कर दूं तो मेरे पास करोड़ों रुपए आ जाएंगे। और मेरे पिताजी कहा करते थे, गए पूत जब मांगे पाए। वो आदमी सबसे अभागा होता है जिसको आसानी से कर्ज मिल जाए। वो आदमी सबसे बदनसीब होता है जिसको आसानी से कर्ज मिल जाए, क्योंकि कर्ज अगर आसानी से नहीं मिलेगा तो आप स्वावलंबी होकर के अपनी समस्याओं का समाधान करेंगे, और अगर कर्ज आसानी से मिल रहा है तो आप चार्वाक के दर्शन पर जिएंगे। यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत। जब तक जियो सुख से जियो, कर्ज लेकर घी पियो। तो अगर आपके भी बच्चे रोग से परेशान हैं और कर्ज के लेन देन में नुकसान हो रहा है तो भैया आपको ऋण मोचन मंगल स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। अगर लाख दो लाख कर्जा है तो ऋण मोचन मंगल स्त्रोत का सात बार सुबह शाम पाठ करने से कर्ज से आपको मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन अगर बहुत बड़ा कर्जा है तब तो आपको गजेंद्र मोक्ष का पाठ रोते हुए करना चाहिए। इतना ज़्यादा आपके मन में भाव आए कि आपके आंखों से आंसू निकले, और राम दरबार के सामने गजेंद्र मोक्ष का पाठ करिए रोज सुबह शाम। शिव मंदिर में बैठकर ओम नमः शिवाय, ओम शंकराय नमः इस मंत्र का जप करिए। और घर के मुख्य द्वार पर चांदी का स्वास्तिक दोनों दरवाजों पर जरूर लगाइए। उस पर सिंदूर और चमेली के तेल का टीका भी लगाइए। निश्चित रूप से यह सब उपाय आपको कर्ज मुक्त होने में सहायता प्रदान करेंगे। जय मां विंध्यवासिनी।